हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे kishori kripa channel में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कान्हा जी की कृपा से अच्छे ही होंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी को सावन की ढेर सारी शुभकामनाएं। आज से सावन की शुरुआत हो चुकी है। तो आज का यही विशेष टॉपिक है अपना कि ठाकुर जी की सेवा सावन के महीने में हमें किस प्रकार करनी चाहिए। तो देखिए, खिले हुए फूल, रिमझिम रिमझिम बरसात के साथ और चारों तरफ हरियाली लिए हुए सावन की शुरुआत हो चुकी है। तो वैसे तो हम सभी जानते हैं कि शिव बाबा का, माता पार्वती का सावन का महीना बहुत ज़्यादा उनको प्रिय होता है, लेकिन हमारे ठाकुर जी को ना सावन का महीना बहुत प्रिय होता है, क्योंकि उन्हें झूला झूलने को मिलता है और कुछ स्पेशल सेवाएं उनको मिलती हैं। तो सबसे पहले हम कराएंगे ठाकुर जी को स्नान। तो मैंने एक पात्र में देखिए थोड़े से पुष्प डाल लिए हैं और मैं आपको बता दूं कि सावन के महीने में ना पुष्पों का विशेष महत्व होता है। तो सावन के महीने में दूध से स्नान कराना बहुत अच्छा होता है, तो आप ठाकुर जी को दूध से स्नान ज़रूर कराएं। आप तो मैं यहाँ पे दक्षिणावर्ती शंख में जल भर करके स्नान करा रही हूँ ठाकुर जी को, और जल में ही मैंने थोड़े से पुष्प डाले हुए हैं, साथ ही थोड़ा सा गंगा जल मिलाया हुआ है, क्योंकि सावन के महीने में ना गंगा जल का भी विशेष महत्व होता है। तो ठाकुर जी को सावन के महीने में ना रंग बिरंगे वस्त्र ही आप पहनाएं और हरे रंग के वस्त्र जितने ज़्यादा हो सकें उतने ज़्यादा आप पहनाएं। साथ ही इनको ना अच्छी अच्छी चीज़ों का आप भोग लगाएं, जैसे कि बढ़िया बढ़िया इनको पकवान बनाएं। अब जैसे कि बारिश का मौसम है तो बारिश में हम लोगों को कैसे मन होता है कि हम जो है चाय के साथ गरम गरम पकौड़ी खाएं, है ना, पकौड़े वगैरह बनाते हैं ना हम लोग अपने लिए। तो ऐसे ही हमें ठाकुर जी को भी ध्यान में रखना है कि मेरे ठाकुर जी को क्या भोग चाहिए। अच्छी अच्छी आप मिठाइयाँ बनाएं और उनको जो है जो भी मौसम के अनुसार फल जो मिल रहे हैं उनका आप भोग लगाएं। तो देखिए सावन के पहले दिन तो ठाकुर जी को हरे रंग के वस्त्र आप ज़रूर पहनाएं। तो आज है सावन का पहला दिन और मैंने यहाँ पर ठाकुर जी को हरे रंग के वस्त्र पहनाए हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि सावन में फूलों का विशेष महत्व होता है, तो देखिए मैं बना रही हूँ यहाँ पर ठाकुर जी के लिए फूलों की माला। अच्छा, आप ना ठाकुर जी के लिए फूल बंगला आप निकाल सकते हैं अगर आपके पास रखा हुआ है, और अगर फूल बंगला नहीं है ना तो फूलों का इस्तेमाल तो आपको रोज़ाना करना ही है, ठीक है। आप जो है जो ओरिजिनल फ्लावर होते हैं उनसे आप ठाकुर जी के आसपास थोड़ा सा सजावट कर दें, और साथ ही एक जो कांच का बाउल होता है उसमें भी आप थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल के दें, थोड़ा सा इत्र डाल के रख दें, जिससे कि हमारे ठाकुर जी के पास ना भीमी भीमी सी सुगंध आती रहे। तो ये देखिए मैंने माला बना के उन्हें पहना भी दी और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, और स्माइल देखिए आप ज़रा इनकी, कितने प्यारे लग रहे हैं। और साथ ही देखिए हम एक गोल्डन ये मोतियों की माला इनको पहना देते हैं और अब हम इनके केश धारण करा देते हैं।
और अब ठाकुर जी को कंगन पहना देंगे, कानों में इयररिंग्स पहना देंगे और उनकी पगड़ी बाँध देंगे, मोर पंख लगा देंगे। तो श्रृंगार आपको जैसा पसंद हो वैसा आप श्रृंगार करें, हैवी करें, हल्का करें। ठाकुर जी को तो श्रृंगार कराने में बड़ा मज़ा आता है। और देखिए बैठे रहते हैं, बस सजते रहते हैं, उनको सजना संवरना बहुत पसंद है। और देखिए प्यारा सा मोर पंख हम उनको लगा देंगे पगड़ी में, और इत्र आप लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। और देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं हमारे कन्हैया। तो बस अच्छा, आप ना इनको पैरों में पायल आप ज़रूर पहना के रखें सावन के महीने में।
क्योंकि जब
भक्त सावन के महीने में ठाकुर जी के सामने नृत्य करेंगे, भजन गाएंगे ना, तो ठाकुर जी बिना नृत्य करे रह ही नहीं पाएंगे, उनको भी ना बड़ा आनंद आएगा। और जब उनकी बजनी सी पायल पूरे घर में छन छन बजेगी ना, तो घर में सोचिए कितनी खुशहाली आएगी। देखिए भाव तो हमें बनाने पड़ेंगे, भाव के बिना तो भगवान ही नहीं है। और देखिए सुबह मंदिर की पूजा कर चुकी हूँ मैं, और मैं हमेशा इस तरह से ही चंदन को जो है थोड़ा सा हथेली पर ही घोल लेती हूँ, और जितनी ज़रूरत होती है मैं उतना ही चंदन निकाल के और ठाकुर जी को तिलक करती हूँ। तो सावन के महीने में ठाकुर जी को चंदन लगाना बिल्कुल ना भूलें। चंदन से स्नान आप ज़रूर कराएं, क्योंकि चंदन ना बड़ा सुगंधित होता है। और यहाँ पे ली है मैंने तुलसी जी, ये लकड़ी से ही ना मैं, जो तुलसी की लकड़ी है इसी से ही मैं ठाकुर जी को करूँगी तिलक। तो ठाकुर जी ना इन छोटी छोटी सी चीज़ों से ही ना बस रीझ जाते हैं अपने भक्तों पर। और जो चंदन हथेली पर बचेगा वो हम घर के सभी सदस्य मिलकर लगा लेंगे। अच्छा, आप जब ठाकुर जी को स्नान कराया करें ना, तो धूप और दीप आप ज़रूर से जला के रखा करें, इससे ना बड़ा सुगंधित माहौल हो जाता है। और दूसरा ये कि देखिए सावन का महीना है तो बारिश भी बहुत होगी, तो हल्की हल्की सी ना सीलन जैसी महक आने लगती है, इसलिए हमें ठाकुर जी के पास ना ज़्यादा से ज़्यादा खुशबू वाली चीज़ों का इस्तेमाल करना है, जैसे कि अच्छी से अच्छी धूप बत्ती जलानी है, इत्र लगाना है, फूलों का उनके आसपास होना बहुत ज़रूरी है। फूलों से एक अच्छी सी महक आती है, इसीलिए मैंने आपसे कहा कि थोड़ा सा गुलाब की पंखुड़ियाँ आप पानी, पानी में डाल करके ज़रूर रखें। साथ ही देखिए अभी सुबह सुबह की पूजा है ये, तो मैंने यहाँ पर ठाकुर जी को दूध का भोग, मिश्री का भोग और फल का भोग लगा दिया है। और आप जो है पूरे दिन ठाकुर जी को अच्छी अच्छी चीज़ों का भोग लगाएं। और देखिए हो सके तो लौंग कपूर की आरती आप ज़रूर करें। लौंग कपूर जलाने से एक तो घर की सारी नेगेटिविटी दूर हो जाती है, इसके साथ ही ना बड़ी अच्छी सी सुगंध घर में रहती है। तो बस इस तरह से हम ठाकुर जी की पूजा करेंगे। और अगर आपके पास झूला है ना तो आप ध्यान रखें झूला निकाल लें आप, क्योंकि ठाकुर जी को सावन के पहले दिन से ही झूला झुलाना भी शुरू कर दिया जाता है, ठीक है। और बस आपको ध्यान ये रखना है कि झूले पे बिठाकर ठाकुर जी को भोग नहीं लगाना है, झूले पर उनको सुलाना नहीं है और खाली झूला झुलाना नहीं है। कहने का मतलब है जब उस झूले में ठाकुर जी ना हो तो उसको झूले को झुलाना नहीं है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में राधे राधे लिखना ना भूलें।